जय हिंद साथियों, कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो चलिए आज फिर से हम अपने इस YouTube चैनल में आप लोगों का एक बार स्वागत करते हैं। और आज हम लोग देखने वाले हैं class tenth math chapter three है, दो चर वाले रैखिक समीकरण, एक्सरसाइज 3.3 है। ये इस एक्सरसाइज का PART II है क्योंकि इसमें क्वेश्चन नंबर 3 से है, ठीक है। और इसके जो पार्ट 1 है वहाँ पर क्वेश्चन नंबर 1 से आपको बताया गया है, ठीक है। तो चलिए अब देखते हैं हम लोग PART II इस एक्सरसाइज के, और क्वेश्चन नंबर 3 है। तो देखिए क्वेश्चन नंबर 3 क्या है, बोला निम्न समस्याओं में रैखिक समीकरण युग्म बनाइए। रैखिक समीकरण युग्म बनाना, ठीक है। युग्म का मतलब होता है जोड़ा, यानी दो ठो समीकरण पहले बनाना, ठीक है। उसके बाद देखिए क्या बोला, और उनके हल प्रतिस्थापन विधि द्वारा ज्ञात करें, ठीक है। और उसका जो हल है हमें प्रतिस्थापन विधि से करना है, ठीक है। तो चलिए जो पहला प्रश्न है इसमें वो क्या है, बोला दो संख्याओं का अंतर 26 है और एक संख्या दूसरी संख्या की 3 गुनी है, उन्हें ज्ञात करें। देखो यहाँ पर उन्हें ज्ञात करने का मतलब कह रहा है संख्या को ज्ञात करने के लिए बोला जा रहा है। तो हमेशा याद रखना है कि जो चीज़ याद ज्ञात करना है उसी को मान लेना है, उसी को मान लेना है। तो यहाँ पर हम लोग क्या मानेंगे, मानेंगे, लिखेंगे माना कि यहाँ पर दो संख्या है तो दोनों संख्या मान लेते हैं, यही चीज़ हमें ज्ञात करना है तो उसी को हम लोग मान लेंगे। तो माना कि पहली संख्या बराबर एक्स और दूसरी संख्या को मान लेते हैं बाई, दूसरी संख्या बराबर बाई, ठीक है। अब देखिए प्रथम शर्त में क्या कह रहा है, या तो आप लिख सकते हैं प्रथम शर्त अनुसार, या आप यह भी लिख सकते हैं कि इसीलिए प्रश्न से, है ना। देखिए शुरू बार में क्या कह रहा है, इसीलिए प्रश्न से। प्रश्न देखिए क्या कह रहा है, बोला दो संख्याओं का अंतर 26 है, यानी अगर इन दोनों को हम घटाते हैं, है ना, यानी ये दोनों को संख्या में घटाते हैं तो अंतर क्या है, तो यानी इस संख्या में से इसको घटाएंगे, यानी x में से घटाएंगे बाई, तो क्या आएगा, 26 आएगा। तो ये तो हो गया समीकरण फर्स्ट, पहला कंडीशन तो यही है, है ना। अब दूसरी कंडीशन क्या है, तो इसीलिए अब लिखेंगे अब पुनः प्रश्न से, पुनः प्रश्न से, ठीक है। या आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं द्वितीय, द्वितीय शर्तानुसार, ठीक है। देखिए इधर तो पुनः प्रश्न से, अब देखिए प्रश्न क्या बोल रहा है, है ना। उसके बाद बोल रहा है एक संख्या, यहाँ तक के काम हम लोग कर लिए हैं। अब बोल रहा है एक संख्या दूसरी संख्या का 3 गुनी है, तो एक संख्या दूसरी संख्या का 3 गुनी, तो जैसे पहली संख्या है वो दूसरी संख्या का क्या है, 3 गुनी है, तो 3 गुनी कौन है, ये है, है ना। तो ये तो प्रश्न ऐसा कह रहा है, लेकिन हम लोग क्या करते हैं, है ना, ऐसी स्थिति में एक तरफ हम लोग एक्स लिखेंगे और एक तरफ क्या लिखेंगे, बाई लिखेंगे, दोनों संख्या लिखेंगे। अब इन दोनों के बीच में बराबर का चिन्ह देते हैं, ठीक है, और इसे हमें बराबर करना है, लेकिन यह अभी बराबर है नहीं, ये 3 गुनी है, तो यानी हमें इसे भी क्या करना होगा, तीन गुनी। तो यानी किसमें गुना करेंगे, बाई में। तो यानी एक्स और ये इधर तीन बाई प्लस में, इधर आएगा तो माइनस में तीन बाई, अब बराबर में कुछ नहीं तो क्या बचेगा, जीरो। इसको क्या बोलेंगे, समीकरण दो। ठीक है, अब हम लोग इसको सॉल्व करेंगे। कौन सा विधि से बनाएंगे, तो प्रतिस्थापन विधि से, क्योंकि क्वेश्चन में यहाँ पर बोला गया था प्रतिस्थापन विधि से ही हल करना। तो लिखेंगे प्रतिस्थापन विधि में ही होता है। सबसे पहले क्या लिखते हैं, समीकरण एक से। ठीक है, तो समीकरण एक क्या है, एक्स माइनस वाई बराबर छब्बीस। किसी एक को बराबर करना है, है ना, प्रतिस्थापन विधि पढ़ चुके हैं, देखिएगा, है ना, आप पार्ट वन में भी इसको वीडियो देख लीजिएगा, प्रतिस्थापन से बहुत सारे क्वेश्चन बताए हैं। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर क्या होगा, किसी एक को बराबर करना, तो एक्स बराबर क्या लिख सकते हैं, छब्बीस, ये माइनस बाई है तो ये क्या हो जाएगा, प्लस बाई, इसको क्या बोलेंगे, समीकरण तीन। अब देखिए क्या करते हैं, इस समीकरण तीन का जो मान है, है ना, तो यानी समीकरण तीन का मान किसमें रखेंगे, दो में। तो समीकरण दो में समीकरण तीन का मान प्रतिस्थापित करने पर, क्योंकि ये इस विधि का नाम है प्रतिस्थापन विधि, ठीक है, प्रतिस्थापित करने पर। देखिए तो समीकरण दो क्या है, एक्स माइनस थ्री बाई बराबर जीरो है। तो जहाँ एक्स है वहाँ पर हम लोग अब क्या लिखेंगे, छब्बीस प्लस बाई, और ये तो माइनस थ्री बाई पहले से है, बराबर जीरो। ये इधर प्लस में छब्बीस है, उधर जाएगा तो माइनस में। अब देखिए तीन बाई माइनस में और एक बाई प्लस में, तो माइनस बचेगा दो बाई, है ना, ये प्लस में था, इधर आएगा तो माइनस छब्बीस। ये जीरो है, जीरो से कोई प्रॉब्लम होने वाला नहीं है, क्योंकि जीरो में माइनस छब्बीस करेंगे तो माइनस छब्बीस ही आएगा। अब बाई का मान क्या आ जाएगा, तो माइनस छब्बीस और ये गुना में है माइनस दो, तो इधर भागा में हो जाएगा, माइनस माइनस खत्म, तेरह दूनी छब्बीस, तो बाई का मान क्या निकल करके आ गया, तेरह। ठीक है, अब इस बाई का मान कोई समीकरण में रख देंगे, वन या टू में, तो लिखेंगे समीकरण वन में बाई का मान रखने पर। ठीक है, ऐसे ही बनाया जाता है प्रतिस्थापन विधि से। ठीक है, अभी हम लोग बना रहे हैं इस समीकरण को प्रतिस्थापन विधि से। अब देखिए समीकरण एक क्या है, समीकरण एक है एक्स माइनस बाई बराबर छब्बीस। तो हम लोग एक्स के जगह पर तो कुछ रखेंगे नहीं, क्योंकि बाई का मान आया है, तो तो बाई के जगह पर क्या रखेंगे, माइनस के माइनस और तेरह रखाएगा। ठीक है, ये हो गया छब्बीस। अब देखिए एक्स बराबर क्या हो जाएगा, तो छब्बीस और ये माइनस है तो इधर आएगा तो प्लस तेरह। ठीक है, तो एक्स बराबर क्या हो जाएगा, छः तीन नौ हो गया और ये हो गया दो एक तीन। ठीक है, तो एक्स का मान ये आया, वाई का मान ये आया। अब हम लोग लिख देंगे, यानी पहली संख्या क्या आ गया, पहली संख्या एक्स माने तो एक्स का मान क्या आ गया उनचालीस, और दूसरी संख्या बाई माने थे, दूसरी संख्या का मान आ गया तेरह, ठीक है। इस तरह से हम लोग संख्याएं जो है ज्ञात कर लिए, है ना। तो ये था प्रश्न वन, क्वेश्चन नंबर थ्री का प्रश्न वन था। अब देखेंगे इसके प्रश्न टू। चलिए अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर टू। देखिए क्वेश्चन नंबर टू क्या है, बोला दो संपूरक कोणों में बड़ा कोण छोटे कोण से 18 डिग्री अधिक है, बड़ा कोण छोटे कोण से अधिक है, ठीक है, कितना है तो 18 डिग्री। डिग्री को हम लोग हिंदी में अंश कहते हैं, ठीक है, याद रखिएगा। उन्हें ज्ञात कीजिए, उन्हें ज्ञात करने का मतलब हो रहा है यहाँ पर, है ना, इसका अर्थ निकल करके आ रहा है कि बड़ा कोण ज्ञात करना है और छोटा कोण ज्ञात करना है। तो अभी हम बताएं जो चीज़ हमें ज्ञात करना है उसे पहले क्या करते हैं, मान लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर लिखेंगे माना कि, माना कि बड़ा कोण बराबर एक्स, है ना, डिग्री भी लिख सकते हैं या अंश भी लिख सकते हैं, एक्स अंश, ठीक है। छोटे कोण को क्या मान लेते हैं, छोटा कोण या छोटे लिख दीजिए, छोटे कोण बराबर बाई डिग्री, ठीक है। डिग्री या हिंदी में लिखिएगा तो अंश भी लिख सकते हैं, ठीक है। देखिए यही चीज़ हमें ज्ञात करना था, इसलिए हम लोग इसको पहले मान लिए। अब देखिए क्या बोल रहा है, है ना। अब हम चल लोग चलेंगे इसीलिए प्रश्न से। प्रश्न क्या कह रहा है, है ना, कि देखो बड़ा कोण जो है छोटे कोण से 18 डिग्री अधिक है, तो इस स्थिति में अधिक है, कम है, तीन गुनी है, दो गुनी है, अगर ऐसा स्थिति आता है तो हम सबसे पहले क्या बताएं कि एक तरफ एक्स लिखिए और एक तरफ बाई, और बीच में क्या चीज़ का चिन्ह देना है, बराबर का। अब देखेंगे कि पहले क्वेश्चन में कौन बड़ा है, हम दोनों को बराबर करना चाह रहे हैं, तो जो बड़ा है, है ना, उसमें हम लोग कुछ नहीं करेंगे, जो छोटा है उसमें जोड़ देंगे तो दोनों बराबर हो जाएगा। तो बढ़िया से देखिए, बड़ा कोण छोटे कोण से, यानी ये अधिक है कितना, तो 18 अधिक है यानी जोड़ में है, समझ में आ गया, जुटेगा, है ना। और ये नहीं है 18 अधिक, तो यानी अगर हम दोनों को बराबर करना चाहते हैं तो इसमें भी प्लस क्या करना होगा, 18। ये 18 अधिक है, ये क्वेश्चन में ही बोल रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर छिपा हुआ है, तो यानी अब हम किस में जोड़ देंगे 18, तो बाई में, तो बाई में जोड़ दिए। अब समझ में आ गया, ठीक है। अब देखिए क्या करेंगे, तो एक्स ये इधर प्लस का बाई है, इधर आएगा तो माइनस बाई, बराबर क्या हो गया 18। इसको मान लेते हैं समीकरण वन, ठीक है। अब देखिए एक और समीकरण अभी हमें निकालना है, ठीक है, ज्ञात करना है, क्योंकि युग्म बनाना है समीकरण का। तो देखिए कैसे बनाएंगे, हम लोग जानते हैं, क्या जानते हो, संपूरक कोण, संपूरक कोण का कोण की माप 180 डिग्री होता है, 180 डिग्री होता है, होता है कि नहीं होता है? तो संपूरक कोण की माप, तो यहाँ पर हम लोग दो गो कोण लिए हैं, एगो बड़ा कोण एगो छोटा कोण। और बढ़िया से ध्यान दो तो क्या इन दोनों कोणों को अगर हम जोड़ देंगे, है ना, तो संपूरक कोण ही आएगा, क्योंकि संपूरक बोल रहा है, ठीक है। तो संपूरक आएगा यानी कितना डिग्री आएगा, तो 180 डिग्री आएगा, ठीक है। तो एक समीकरण ये बन गया, समीकरण दो, ठीक है। अब जब समीकरण निकल गया यानी समीकरण युग्म बन गया, तो अब इसे प्रतिस्थापन विधि से हल करेंगे। तो कैसे बनाते हैं, लिखेंगे समीकरण एक से, समीकरण एक से। देखिए समीकरण एक क्या है, एक्स माइनस वाई बराबर अठारह, तो एक्स बराबर क्या हो जाएगा, अठारह प्लस वाई, इसको समीकरण क्या बोलेंगे, तीन, है ना। अब इस समीकरण का जो मान है किसमें प्रतिस्थापित करेंगे, दो में। तो क्या लिखेंगे, समीकरण दो में समीकरण तीन का मान प्रतिस्थापित करने पर, करने पर। तो समीकरण दो क्या है, समीकरण दो में है एक्स प्लस वाई बराबर एक सौ अस्सी, ठीक है। तो देखिएगा बढ़िया से, तो जो x है, x के जगह पर हम लोग क्या लिख सकते हैं, अब अठारह प्लस वाई लिख सकते हैं ना, और प्लस वाई ये तो पहले से भी है तो ये भी लिख देते हैं, बराबर एक सौ अस्सी। तो ये बाई बाई कितना बाई हो गया, टू बाई, प्लस में ही होगा। अभी एक सौ अस्सी ये इधर प्लस में, इधर आएगा तो माइनस में अठारह, तो टू बाई बराबर घटाइए बढ़िया से, क्या होगा, है ना, दो बचेगा, ये हो गया सात, सात में से एक गया तो छः और ये एक, ठीक है। यहीं पर इसको सॉल्व कर देते हैं। तो बाई बराबर क्या हो जाएगा, एक सौ बासठ बटा में दो, काटिए दो अठी सोलह और एक, तो बाई का मान क्या निकल करके आ गया, इक्यासी, ठीक है। अब देखिए इस मान को समीकरण एक या दो में रख देते हैं, तो लिखेंगे क्या, समीकरण एक में बाई का मान रखने पर, रखने पर। समीकरण एक क्या है, एक्स माइनस वाई बराबर अठारह है, तो एक्स का एक्स और माइनस कितना लिखाएगा, एट्टी वन, ठीक है, बराबर अठारह। तो देखिए एक्स बराबर अठारह, ये माइनस में उधर जाएगा तो प्लस में, ठीक है, एट्टी वन हो जाएगा। एक्स बराबर क्या, आठ एक नौ, आठ एक नौ, ठीक है। तो एक्स का मान ये आ गया और वाई का मान ये आ गया। तो अब हम लोग लिख देंगे क्या चीज़, बड़ा कोण या बड़े कोण भी लिख सकते हैं। बड़े कोण बराबर क्या हो जाएगा, निन्यानवे डिग्री, यानी निन्यानवे अंश हो गया, या डिग्री भी लिख सकते हैं, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। छोटे कोण कितना हो गया, है ना। ये हो गया आपका इक्यासी अंश का। बोलिए दोनों आंसर निकल करके आ गया, कोई प्रॉब्लम नहीं है, समझ में आ गया। तो ये था प्रश्न नंबर टू, है ना, क्वेश्चन नंबर थ्री का टू था। अब हम लोग थ्री का प्रश्न नंबर थ्री देखें। चलिए अब देखते हैं प्रश्न नंबर थ्री। प्रश्न नंबर थ्री देखिए क्या बोला, एक क्रिकेट टीम के कोच ने सात बल्ले तथा छः गेंद अड़तीस सौ रुपया में खरीदी। बाद में उसने तीन बल्ले तथा पाँच गेंद सत्रह सौ पचास रुपया में खरीदी। प्रत्येक बल्ले और प्रत्येक गेंद का मूल्य ज्ञात करें। ठीक है, देखिए जो चीज़ आपको ज्ञात करना है उसको पहले आपको मान लेना है। ठीक है, यहाँ पर जितने भी प्रश्न बनेंगे ना, ठीक है, दो चर वाले raikhik samikaran में, वो जो चीज़ आपको ज्ञात करने बोल रहा है उस चीज़ को आप पहले मान लीजिए। ठीक है, जैसे यहाँ पर देखें तो प्रत्येक बल्ले, प्रत्येक का मतलब होता है एकक। ठीक है, तो एक बल्ले और एक गेंद का मूल्य ज्ञात करना है। ठीक है, तो जो चीज़ हमें ज्ञात करना है उसे क्या करेंगे, मान लेंगे। तो क्या लिखेंगे, माना कि, माना कि प्रत्येक का मतलब अभी समझाएं, यानी एक बल्ले, तो एक बल्ला का मूल्य बराबर क्या मान लेते हैं, एक सौ रुपया। ठीक है, और एक गेंद का मूल्य बराबर बाईस रुपया। प्रत्येक का मतलब एक एक ही बोल रहा है। तो जो चीज़ हमें ज्ञात करना है अभी आपको हम बताएं बनाने का ट्रिक, उसी चीज़ को पहले मान लीजिए। अब कहानी को आगे बढ़ाते हैं, है ना। सबसे पहले हम लोग लिखेंगे अब इसीलिए प्रश्न से। अब प्रश्न क्या कह रहा है उस पर ध्यान देंगे, तो ध्यान दीजिएगा बढ़िया से। पहली स्थिति में क्या हो रहा है, या ऐसे भी आप लिख सकते हैं प्रथम शर्तानुसार, यानी प्रथम शर्त में क्या कह रहा है। तो देखिए पहली शर्त क्या है, या पहली बार जो प्रश्न पढ़ रहे हैं तो पहले तो इसलिए हम लोग लिखेंगे प्रश्न से, ठीक है, या तो प्रथम शर्तानुसार भी लिख सकते हैं, कोई घबराने की बात नहीं है, ठीक है। देखिए यहाँ पर बोला सात बल्ले, तो एगो का दाम है एक सौ रुपया, तो सात गो के तो सात एक्स हो जाएगा, गुना हो जाएगा। क्योंकि सोचो अगर एगो पेन, एगो पेन पाँच रुपया में खरीदते हो तो दो गो कितना में खरीदोगे, दस रुपया में, ठीक है। अब देखो तो ये हुआ क्या दोनों में, तो दोनों में गुना हुआ, ठीक है। यानी एगो का अगर पता है तो जितना भी चाहिए उससे गुना कर दीजिए। तो एगो का हम लोगों को पता चल गया है कितना है, एक सौ रुपया, तो सात गो के कितना हो जाएगा, सात एक्स। और देखो क्या बोला, छः गेंद, तो यानी छः गेंद, तो छः गेंद, तो एगो का बाईस रुपया है गेंद के, तो छः गो के हो जाएगा छः बाई, होगा कि नहीं होगा, छः बाई हो जाएगा, है ना। अभी क्या बोला, सात बल्ले तथा छः गेंद अड़तीस सौ रुपया में खरीद, यानी दोनों मिला के ना, तो दोनों मिला के वो कितना रुपया दिया, अड़तीस सौ रुपया, ठीक है। ये हो गया समीकरण फर्स्ट। अब ये लिखेंगे फिर से, इसीलिए पुनः प्रश्न से, या ऐसे भी लिख सकते हैं आप लोग, द्वितीय शर्तानुसार पुनः प्रश्न से, ठीक है।
देखिए अब दूसरी कंडीशन क्या है, अबरी में बोल रहा है तीन बल्ला, तो एगो बल्ला का एक रुपया, तो तीन गो का थ्री एक्स, गुना कर दीजिए बस निकल जाएगा। और देखिए पाँच गेंदे है ना, तो पाँच गेंदे यानी एगो का बाई तो पाँच गो का पाँच बाई, ठीक है। ये दोनों मिलाकर अब कितना रुपया में खरीदा है, तो दोनों मिलाकर यानी जोड़ देंगे, कितना रुपया दिया, सत्रह सौ पचास रुपया, सत्रह सौ पचास, ठीक है। अब ध्यान दीजिए, अब ये दो समीकरण युग्म बन गया कि नहीं बन गया। अब इसे हम लोग क्या करेंगे, सॉल्व कर देंगे। कौन सा विधि, प्रतिस्थापन विधि से। तो प्रतिस्थापन विधि में क्या है, लिखते हैं समीकरण एक से, सबसे पहले यही लिखते हैं समीकरण एक से। तो समीकरण एक क्या है, सात एक्स प्लस छः वाई बराबर अड़तीस सौ। किसी एक को बराबर करेंगे यानी सात एक्स बराबर अड़तीस सौ और ये प्लस छः वाई है, इधर आएगा तो माइनस छः वाई, होगा कि नहीं होगा, होगा, ठीक है। अब आगे ध्यान दीजिए, एक्स बराबर क्या हो जाएगा, अड़तीस सौ माइनस में छः वाई और बटा ये गुना में था इधर आ गया तो भागा में, इसको क्या बोलेंगे, समीकरण तीन। अब इसे समीकरण तीन का मान समीकरण दो में प्रतिस्थापित करेंगे तो लिखेंगे समीकरण दो में समीकरण तीन का मान प्रतिस्थापित करने पर। समीकरण दो क्या है, देखिए तो समीकरण दो है तीन एक्स प्लस पाँच वाई बराबर है सत्रह सौ पचास। तो देखिए एक्स के जगह पर अब हम लोग इसका यूज करेंगे, ठीक है। तो देखिए क्या हो जाएगा, तीन गुने एक्स का मान क्या है, यानी अड़तीस सौ माइनस छः वाई और बटा में क्या है सात, और तो एक्स के जगह पर लिखें, अब पाँच वाई का तो पाँच वाई प्लस लिखेबे करेगा और बराबर हो गया सत्रह सौ पचास, ठीक है। ये क्रॉस कटने वाला है नहीं, तो नहीं कटेगा तो आप गुना कर दीजिए, ठीक है। गुना करिए, देखिए क्या होता है, इस इतना से इतना में होगा तो ये हो जाएगा जीरो जीरो आठ तिया चौबीस के चार, तीन तिया नौ और दो ग्यारह, और ये माइनस कितना हो गया छोटिया अठारह बाई और बटा में सात प्लस पाँच वाई होगा बराबर सत्रह सौ पचास, ठीक है। अब देखिए इसके नीचे कुछ नहीं तो वन, एलसीएम कितना आएगा सात आएगा, तो ये तो इतना ही लिखाएगा, लिखाएगा ना, और माइनस अठारह बाई लिखाएगा, और ये देखिए एक से तो सात आएगा, तो सात से गुना करेंगे पाँच में तो सात पच्चे कितना हो जाएगा पैंतीस, तो यानी प्लस पैंतीस बाई बराबर सत्रह सौ पचास। ध्यान देना है बढ़िया से। अब देखो बाई वाला का बाई के साथ में कैलकुलेशन होगा, ठीक है। तो देखो ये पैंतीस बाई प्लस में है, पैंतीस बाई प्लस में है, ठीक है, और ये माइनस में है अठारह बाई, तो कितना बाई बचेगा, प्लस में बचेगा सत्रह बाई, बचेगा कि नहीं, अठारह सात पच्चीस और दस पैंतीस, है ना, तो प्लस में बचेगा। अब देखिए और ये फिर प्लस में क्या बचा हुआ है, ग्यारह चार सौ, ठीक है, बराबर सत्रह सौ, सॉरी सत्रह सौ पचास है, और ये भागा में था इधर आ गया तो गुना में, यानी सात, ठीक है। अब देखिए सत्रह बाई बराबर इससे गुना करिए तो ये जीरो हो गया, सात पच्चे पैंतीस, ठीक है, और ये हो गया सात सत्ते उनचास और तीन बावन, और ये हो गया सात आ पाँच बारह, और ये इधर प्लस में था इधर आ गया तो माइनस में, ठीक है। अब ध्यान दीजिए सत्रह बाई बराबर क्या हो जाएगा, घटाइए, जीरो बचेगा, पाँच बचेगा, ये बारह हो गया, बारह में से आठ, और ये हो गया एक, एक में से तो ये जीरो बचेगा, है ना, यानी इतना ही बचने वाला है, ठीक है, आठ सौ पचास। अब देखिए तो बाई का मान, ठीक है, आठ सौ पचास और ये गुना में था इधर आ गया तो भागा सत्रह पच्चे पचास, यानी पचास आ गया, तो बाई का मान कितना रुपया निकल के, कितना निकल कर आ गया, पचास। अब इस बाई का मान समीकरण किसमें रख देंगे, वन या टू किसी में भी रख देंगे, तो लिखेंगे समीकरण वन में बाई का मान रखने पर, ठीक है, समीकरण वन। तो समीकरण वन क्या है, समीकरण वन है सिक्स एक्स प्लस छः बाई बराबर में है अड़तीस सौ। तो देखिए बाई का सेवन एक्स तो ऐसे ही रहेगा, बाई का मान आया है ना, तो छः गुने पचास होगा और बराबर अड़तीस सौ। अब देखिए सात एक्स बराबर ये अड़तीस सौ, ये दोनों में गुना होगा तो कितना हो जाएगा, छः पच्चे तीस, यानी माइनस तीन सौ, इतना ही आएगा, ठीक है। अब ध्यान दीजिए, अब सेवन एक्स बराबर घटाइए, क्या बचेगा, जीरो जीरो, और ये बचेगा पाँच और तीन, ठीक है। तो एक्स बराबर क्या आ जाएगा, पैंतीस सौ और बटा में सात, तो सात पच्चे पैंतीस और डबल जीरो, यानी एक्स का मान क्या आ गया, पाँच सौ, ठीक है। तो एक्स आया पाँच सौ। अब हमें, अब लोग हम, अब जो है हम लोग यहाँ पर लिख देंगे क्या चीज़, एक बल्ले, इसीलिए एक बल्ला का मूल्य बराबर, ठीक है, एक बल्ला का मूल्य क्या हो गया, देखिए यहाँ के बाद, ठीक है, यहाँ के बाद आपको यहाँ जाना है, उसके बाद ये लास्ट में लिखना है, ठीक है। एक बल्ला का मूल्य कितना हो गया, एक्स का मान कितना आ गया, पाँच सौ, तो पाँच सौ रुपया। एक गेंद का मूल्य, एक गेंद का मूल्य आ गया कितना, पचास रुपया। बाई का मान पचास है, बाई ही माने थे, ठीक है। तो देखिए ये जो प्रश्न नंबर थ्री है, थ्री का प्रश्न नंबर थ्री इस तरह से कंप्लीट हो गया है ना। अब हम लोग देखने वाले हैं प्रश्न नंबर थ्री का फोर। चलिए अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर। देखिए क्वेश्चन नंबर फोर क्या है, बोला एक नगर में टैक्सी के भाड़े में एक नियत भाड़े के अतिरिक्त चली गई दूरी पर भाड़ा सम्मिलित है, है ना। बोला दस किलोमीटर दूरी के लिए, अभी पहले इतना ही से पहले इस कुछ समझा देते हैं आपको पॉइंट, ठीक है। देखिए एक होता है नियत भाड़ा और एक होता है अगर आप जितना किलोमीटर जा रहे हैं उतना का भाड़ा, यानी प्रति किलोमीटर का भाड़ा, समझ में आ गया। देखिए इस चीज़ को पहले बढ़िया से समझिए, नियत भाड़ा क्या होता है। जैसे देखो मान लेते हैं कोई अगर एक टैक्सी है, अगर वो नियत भाड़ा रख दिया है पाँच रुपया, ठीक है, बढ़िया से समझना है, अगर वो नियत भाड़ा रख दिया है पाँच रुपया, है ना, तो ये नियत भाड़ा है, यानी कि आप अगर उस टैक्सी पर सिर्फ बैठें उसका भाड़ा पाँच रुपया है, समझ में आ गया। अब उसके बाद अगर वो प्रति किलोमीटर का भाड़ा है ना, प्रति किलोमीटर का भाड़ा मान लेते हैं, अगर वो प्रति किलोमीटर का भाड़ा रख ले तीन रुपया, यानी प्रति किलोमीटर कहने का मतलब हो गया एक किलोमीटर, प्रति का मतलब एक, एक है ना, तो एक किलोमीटर चलिएगा तो तीन रुपया देना है। तो समझिए बढ़िया से आपका टोटल भाड़ा क्या निकल करके आ जाएगा इस स्थिति में, यानी कुल भाड़ा अगर आपसे पूछे कि कुल भाड़ा कितना हो गया तो ध्यान दीजिए बढ़िया से, है ना। देखिए ये नियत भाड़ा तो फिक्स है आपको, मतलब आप बैठिए उस पर और पाँच रुपया दे दीजिए, तो ये तो पाँच रुपया दे दिए, दे दिए कि नहीं दे दिए, है ना। अब देखिए अब क्या बोला है, प्रति किलोमीटर तीन रुपया, यानी अगर एक किलोमीटर जाते हैं, एक किलोमीटर गए तो तीन रुपया आओ दीजिएगा, तो बोलिए आप कुल कितना दीजिएगा, आठ रुपया दीजिएगा, दीजिएगा कि नहीं दीजिएगा, है ना। फिर देखिए अब ये अगर मान लेते हैं दो किलोमीटर जाना है, तो देखो ये तो नियत भाड़ा ये तो फिक्स है, ये समझना आपको कि सिर्फ बैठने का पैसा देना है, है ना, उस पर बैठ गए बस पाँच रुपया हो गया, है ना। वहाँ से अब अगर जितना दूरी जाएंगे उतना ही मेरा भाड़ा बढ़ते हुए चला जाएगा, वो किलोमीटर पर निर्भर करेगा, समझ में आ गया। तो यानी ये तो आपको पाँच रुपया एकदम फिक्स है, फिक्स है कि नहीं। अब आप चलें दो किलोमीटर, कितना, तो एक किलोमीटर का लग रहा है तीन रुपया, तो दो किलोमीटर के छः रुपया, समझ में आ गया। तो ये भी तो छः रुपया आओ ऐड हो जाएगा, तो यानी अब आपको कितना देना पड़ेगा, ग्यारह रुपया, समझ में आ गया। तो ये नियत भाड़ा जो है, है ना, उसी में सम्मिलित है। अब आपको समझ में आ गया होगा नियत भाड़ा। अगर मान लेते हैं एक एग्जाम्पल और समझिए, देखिए अगर अब अगर कहीं और जाना है, ठीक है, अभी मान लेते हैं पाँच किलोमीटर जाना है, दस किलोमीटर, वो तो खैर बात की बात है, लेकिन आपको नियत भाड़ा देना पड़ेगा कि नहीं, तो नियत भाड़ा तो आप पाँच रुपया लिख दीजिए, है ना। ये पहला कंडीशन बताएं, ये दूसरा, है ना, ये तीसरा में देखिए अभी क्या हो रहा है, पाँच रुपया तो ये आपको देना ही है, समझ में, क्योंकि ये नियत है, है ना। ये मान लिए हम आपको समझा रहे हैं, ठीक है, ये क्वेश्चन में से कितना निकल के आएगा वो तो क्वेश्चन बनाने पर पता चलेगा, उसको सॉल्व करने पर पता चलेगा, ठीक है। तो देखिए, तो ये तो पाँच रुपया आपको नियत हो गया। अब मान लेते हैं आप गए तीन किलोमीटर, तो बताइए एक किलोमीटर का कितना बोल रहा है, तीन रुपया।
तो तीन किलोमीटर गए हैं ना, तो तीन तिया नौ, नौ रुपया तो उधर हो गया, तो यानी वो भी नौ रुपया आके जुट जाएगा। तब आप टोटल कितना रुपया दीजिएगा, चौदह रुपया दीजिएगा। अब समझ में आ गया नियत भाड़ा। तो नियत भाड़ा यानी समझिए कि आप खाली बैठने का पैसा दे रहे हैं, उस पर बैठ गए तो आपको पाँच रुपया लगेगा, है ना। ऐसे जिसका जितना नियत भाड़ा हो, यहाँ पर हम मान लेते हैं पाँच रुपया, कोई दस रुपया भी हो, होता होगा, समझ, कोई पंद्रह रुपया भी रहता होगा, है ना। तो वो नियत भाड़ा उस पर निर्भर करता है, समझ में आ गया, यानी जो ड्राइवर है उस पर, समझ में आ गया। तो अब ये तो प्रश्न है, ठीक है, तो इस, इस प्रश्न के तो हमें सॉल्व करना होगा। तो यहाँ से हमें पता चलेगा कि यहाँ का नियत भाड़ा क्या है, है ना। और देखिए अब आगे जब पढ़ते हैं तो देखिए क्या बोल रहा है कि 10 किलोमीटर दूरी के लिए भाड़ा 105 रुपया है तथा 15 किलोमीटर के लिए भाड़ा 155 रुपया। नियत भाड़ा तथा प्रति किलोमीटर भाड़ा क्या है, है ना। यहाँ पर प्रश्न में छूट गया है, यहाँ पर भाड़ा क्या है लिखाएगा, ठीक है, भाड़ा क्या है, है ना। तो यानी हमें दो चीज़ ज्ञात करना है पहले, अभी यहाँ तक ध्यान देते हैं तो अभी आगे नहीं बढ़िए, ठीक है, अभी हम लोग बस यहीं तक सॉल्व करेंगे, है ना, इसके बाद हम लोग आगे बढ़ेंगे, क्योंकि यहीं तक हमें दो प्रश्न निकल कर आ गया। एक तो हमें निकालना है नियत भाड़ा और एक निकालना है प्रति किलोमीटर भाड़ा, ठीक है। तो अभी हम बताएं ऐसे क्वेश्चन बनाते समय जो चीज़ है ना हमें ज्ञात करना है उसको मान लेते हैं। तो क्या क्या ज्ञात करना है, नियत भाड़ा और प्रति किलोमीटर का भाड़ा। तो लिखेंगे माना कि नियत भाड़ा, नियत भाड़ा बराबर एक सौ रुपया, ठीक है, प्रति किलोमीटर भाड़ा या प्रति किलोमीटर का भाड़ा लिख देते हैं। यही दो चीज़ हमें ज्ञात करना है, बाई रुपया। बस इस प्रश्न में यही सब ध्यान देना, जो चीज़ आपको ज्ञात करना है उसको पहले आप मान लीजिए, ठीक है। अब देखिए इसीलिए क्या करेंगे अब हम लोग प्रश्न से, ठीक है, या यह भी लिख सकते हैं प्रथम शर्तानुसार। देखिए प्र, प्रथम शर्त में क्या बोल रहा है, पहली बार में क्या बोल रहा है, है ना, कि 10 किलोमीटर दूरी के लिए। तो देखो ये नियत भाड़ा है, अभी हम बताएं जो नियत भाड़ा है वो तो आपको देना ही पड़ेगा, तो वो आप दे दीजिए। यानी नियत भाड़ा यहाँ कितना माने, एक्स। अभी हम आपको 5 से एग्जाम्पल लेकर समझाए थे कि नहीं नियत भाड़ा में कि 5 रुपया नियत भाड़ा, तो वो तो आपको हमेशा रहेगा, समझ में, वो तो आपको दे देना ही होगा। अब चले हैं कितना किलोमीटर, 10 किलोमीटर, तो यानी प्लस है ना 10 किलोमीटर चले हैं। तो अब 10 किलोमीटर चले हैं तो 1 किलोमीटर का पहले अगर पता होगा तो उससे गुना कर देंगे 10 में, तो आ जाएगा 10 किलोमीटर का। तो एक का क्या माने हैं, बाई यहाँ माने, तो 10 के लिए क्या हो जाएगा, 10 बाई, तो ये हो गया 10 बाई। अब बराबर आप ये सब मिला सम्मिलित करके कितना दे रहे हैं, 105 रुपया। तो बोलिए ये समीकरण क्या आ गया, फर्स्ट आ गया। अब लिखेंगे इसीलिए पुनः प्रश्न से, या आप ये भी लिख सकते हैं द्वितीय शर्तानुसार, यानी द्वितीय शर्त में क्या कह रहा है देखिएगा, अब बोल रहा है पंद्रह किलोमीटर के लिए, तो ये तो नियत भाड़ा तो फिक्स है, ये तो देना ही पड़ेगा, यानी आप एक सौ रुपया दे दीजिए, ठीक है। अब प्लस पंद्रह किलोमीटर चले हैं तो एक किलोमीटर के लिए बाई, तो पंद्रह के लिए पंद्रह बाई, पंद्रह के लिए पंद्रह बाई, और ये दोनों मिलाकर के आप कितना दे रहे हैं, दे रहे हैं आप एक सौ पचपन रुपया। ये हो गया समीकरण टू। अब इसे हमें सॉल्व करना है, एक्स और वाई का मान निकालेंगे तो नियत भाड़ा और प्रति किलोमीटर का भाड़ा पता चल जाएगा। तो चलिए सॉल्व करते हैं, प्रतिस्थापन से बनाना है, जानवे करते हैं कैसे बनाएंगे। क्या लिखेंगे सबसे पहले समीकरण एक से। समीकरण एक क्या है, एक्स प्लस दस बाई बराबर है एक सौ पाँच। तो बताइए एक्स बराबर क्या हो जाएगा, एक सौ पाँच, अब प्लस में इधर दस बाई इधर आएगा तो माइनस में दस, इसको समीकरण क्या कहेंगे तीन। अब क्या लिखेंगे, समीकरण दो में समीकरण तीन का मान प्रतिस्थापित करने पर। बढ़िया से ध्यान दिए, समीकरण दो क्या है, तो समीकरण दो है एक्स प्लस पंद्रह वाई बराबर एक सौ पचपन। तो देखिए एक्स के जगह पर अब हम लोग इतना यूज करेंगे, है ना, क्या लिखेंगे एक सौ पाँच और माइनस दस वाई और प्लस पंद्रह वाई है और बराबर एक सौ पचपन है। ध्यान दीजिएगा बढ़िया से। अब क्या हो जाएगा, ये बाई वाला को बाई के साथ करते हैं तो पंद्रह बाई प्लस में है और दस बाई माइनस में है, तो पाँच बाई प्लस में बचेगा, बचेगा ना, ठीक है। अब एक सौ पचपन और ये एक सौ पाँच इधर प्लस में है, इधर आएगा तो माइनस में, ठीक है। अब पाँच बाई बराबर क्या हो जाएगा, देखिए घटाएंगे तो पचास बचेगा, ठीक है। यहाँ पर ये निकाल देते हैं बाई का मान, तो बाई बराबर क्या हो जाएगा, पचास बटा में पाँच हो जाएगा, ये गुना में था तो भागा में, पाँच दहा पचास, बाई का मान क्या निकल कर आ गया दस, ठीक है। अब इसका मान हम लोग कोई समीकरण में रख देंगे, तो लिखते हैं समीकरण एक में बाई का मान रखने पर, समीकरण एक क्या है, एक्स प्लस दस बाई बराबर एक सौ पाँच, तो एक्स का तो मान नहीं रख रहे हैं तो एक सौ से लिख दीजिए, प्लस के प्लस और दस, बाई का मान हम लोग निकाले हैं कितना आया सौ, सॉरी दस आया है, है ना, एक सौ पाँच, तो ये गुना करेंगे कितना हो जाएगा सौ बराबर एक सौ पाँच। ध्यान दीजिएगा एक्स बराबर ये एक सौ पाँच लिखाएगा, ये इधर प्लस में है सौ, इधर आएगा माइनस में, यानी एक्स का मान कितना आ गया पाँच, है ना, पाँच ही आ गया, ठीक है। अभी हम पाँच पर ही एग्जाम्पल समझा रहे थे और पाँच ही आ गया। तो अब देखिए, है ना, अब हम लोग क्या लिख देंगे, इसीलिए नियत भाड़ा, नियत भाड़ा बराबर पाँच रुपया। नियत भाड़ा कितना आ गया, क्योंकि एक्स माने है नियत भाड़ा, तो एक्स का मान पाँच आया। अब क्या लिखेंगे, प्रति किलो मीटर का भाड़ा क्या माने थे, बाई, बाई का मान कितना आया, दस रुपया, ठीक है। अब देखिए, अब यहाँ तक कि आपका प्रश्न सॉल्व हो गया, लेकिन इसके बाद क्या कह रहा है कि एक व्यक्ति को 25 किलोमीटर यात्रा करने के लिए कितना भाड़ा देना होगा, ठीक है। जब देखो, जब आपको नियत भाड़ा पता चल जाए और प्रति किलोमीटर का भी भाड़ा पता चल जाए, तो क्या हम लोग 25 किलोमीटर जाएं, 200 चल जाओ, 500 चल जाओ, कितनों चल जाओ, हम लोग ज्ञात कर सकते हैं। अब आसानी हो जाएगा प्रश्न, क्योंकि नियत भाड़ा पता ही है, तो नियत भाड़ा तो फिक्स हुआ, बैठिएगा आप दे दीजिए, समझ में आ गया। और जितना किलोमीटर आपको जाना है, है ना, और एक किलोमीटर वाला से उसको गुना कर दीजिए, बस आ गया, दोनों को जोड़ के आप लिख दीजिए आंसर, हो गया काम खत्म। तो देखिए, तो अब क्या लिखेंगे, 25 किलोमीटर यात्रा करने के लिए के लिए यात्रा करने के लिए कितना भाड़ा देना होगा, है ना। 25 किलोमीटर यात्रा करने के लिए भाड़ा भाड़ा सॉरी भाड़ा लिखना होगा, भाड़ा बराबर, देखिए 25 किलोमीटर जाना है तो देखो, है ना, यहाँ लिख देते हैं, ये तो जो फिक्स है यानी नियत भाड़ा तो, तो आपको देना ही पड़ेगा, तो नियत भाड़ा दे दीजिए पाँच रुपया। अब प्लस 25 किलोमीटर जाना है तो 25 गुने, है ना, 25 किलोमीटर जाना है, 25 गुने एक किलोमीटर का कितना है, दस रुपया, तो दस, तो पाँच प्लस, है ना, ये कितना हो जाएगा, पच्चीस दहा को अढ़ाई सौ, और अढ़ाई सौ और पाँच, ठीक है, कितना हो गया दो सौ पचपन रुपया, यानी उसे कितना देना होगा, दो सौ पचपन रुपया देना होगा। कितना किलोमीटर जाने के लिए, पच्चीस किलोमीटर जाने के लिए। आप कितना हो किलोमीटर जाना है आप निकाल सकते हैं। जैसे मान लीजिए, है ना, अबरी में मान लीजिए आपको जाना है चालीस किलोमीटर, कितना जाना है, चालीस किलोमीटर, ध्यान दीजिएगा बढ़िया से। तो हम अभी आपको समझाएं, है ना, जो नियत भाड़ा तो वो तो आप बैठिए आप पाँच रुपया दे दीजिए, आप प्लस में अब जाना कितना है, चालीस किलोमीटर, है ना, और एक किलोमीटर का कितना है, तो एक किलोमीटर का निकल के आया दस रुपया, तो पाँच का पाँच और प्लस ये कितना हो जाएगा, चार सौ हो जाएगा चालीस दहा को, तो यानी टोटल कितना आ गया, चार सौ पाँच रुपया। बोलिए अब कितना हूँ किलोमीटर अगर जाना है तो आप ज्ञात कर सकते हैं, ज्ञात कर सकते हैं कि नहीं, है ना, यहीं पर आपका आंसर हो गया समाप्त, है ना। ये आपको हम समझाने के लिए बताए थे। बोलिए कोई प्रॉब्लम है? कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब हम लोग देखने वाले हैं प्रश्न नंबर फाइव।
चलिए अब देखते हैं प्रश्न नंबर फाइव। देखिए प्रश्न नंबर फाइव क्या है, बोल रहा है कि यदि किसी भिन्न के अंश और हर दोनों में दो जोड़ दिया जाए तो वह नौ बटा ग्यारह हो जाती है। यदि अंश और हर दोनों में तीन जोड़ दिया जाए तो वह पाँच बटा छः हो जाती है। वह भिन्न ज्ञात कीजिए, यानी आपको ज्ञात क्या करना है, भिन्न ज्ञात करना है। तो याद रखना है आपको, है ना, कि भिन्न बराबर अगर कोई आपसे पूछे कि भिन्न बराबर क्या होता है, ठीक है, तो भिन्न बराबर आप बोलिएगा अंश बटा हर। यानी अगर आपको अंश पता चल जाए और हर पता चल जाए तो आप भिन्न ज्ञात कर सकते हैं। तो यानी आपको मेनली रूप से यहाँ पर क्या चीज़ ज्ञात करना है, दो चीज़ ज्ञात करना है, एक आपको अंश ज्ञात करना और एक आपको हर। क्योंकि देखो अगर अंश का मान है मान लेते हैं पाँच, तो अंश ऊपर में पाँच हो गया, और हर मान लेते हैं आया दो, तो नीचे में हो गया दो, तो ये भिन्न तो ही हो गया पाँच बटा दो, इसी को तो फ्रैक्शन कहते हैं, यानी भिन्न। समझ में आ गया। तो चलिए, यानी हमें मेनली रूप से क्या ज्ञात करना है, अंश और हर, किसके, भिन्न के। तो जो चीज़ हमें ज्ञात करना है उसको हम लोग क्या करते हैं, मान लेते हैं। तो यहाँ पर क्या मानेंगे, माना कि भिन्न का अंश, माना कि भिन्न का अंश बराबर क्या मान लेंगे, एक्स, और भिन्न का हर बराबर बाई। अब देखिए, अब इसीलिए हम लोग क्या लिखते हैं, इसीलिए प्रश्न से, या यह भी लिख सकते हैं इसीलिए प्रथम शर्तानुसार, तो इसीलिए अब लिखते हैं प्रश्न से। तो देखिए पहली कंडीशन में क्या बोल रहा है, है ना, बोल रहा है कि अंश और हर में दोनों में जोड़ दिया जाए तो भिन्न तो पहले लिख लेते हैं, ठीक है, या आप यहाँ पर भी ऐसे लिख सकते हैं, ठीक है, या एक लाइन पहले ही लिख दीजिए कि भिन्न बराबर क्या हो जाएगा, तो ध्यान दीजिए, तो भिन्न बराबर एक्स बटा बाई हो जाएगा, हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा, क्योंकि भिन्न बराबर हम लोग जानते हैं अंश बटा क्या होता है, हर। देखिए यहाँ पर लिख तो अंश क्या है एक्स और हर क्या है बाई, तो भिन्न बराबर ये हो सकता है, है ना। तो हम लोग अब क्या लिखेंगे, अब लिख देते हैं इसीलिए प्रश्न से, ठीक है, तो ध्यान दीजिए इसीलिए प्रश्न से। तो पहली बार में क्या बोल रहा है, तो पहले जो भिन्न है उसको लिखिए, यानी एक्स बटा में बाई। क्या बोल रहा है कि दोनों में, यानी अंश और हर, तो अंश में भी दो जोड़ेंगे और हर में भी दो जोड़ेंगे, तो ये दोनों में पहले दो दो जोड़ देते हैं, दो दो जोड़ दिए तो क्या बोल रहा है, तो हो जाता हुआ नौ बटा ग्यारह, यानी बराबर फिर क्या आ जाता है नौ बटा ग्यारह, ठीक है, तो जोड़ दिए। अब बोलिए ऐसी स्थिति में क्या होता है, क्रॉस मल्टीप्लाई होता है, है ना, क्रॉस गुना होगा, ठीक है। तो देखिए ग्यारह से गुना होगा इसमें, है ना, इस देखिए ये इधर ऐसे भी नहीं जानते, तो देखिए ये भागा में इधर इधर आएगा तो गुना में, तो गुना में आएगा तो बोलिए ग्यारह गुने एक्स प्लस टू होगा, और ये नौ का नौ लिखिए, ये इधर भागा में इधर जाएगा तो गुना में, यानी बाई प्लस टू। ऐसे तो आप लोग जानवे करते हैं कि क्रॉस मल्टीप्लाई होता है, यानी इससे इसमें गुना होगा और इससे इसमें। चलिए गुना करिएगा आप लोग, तो ग्यारह एक्स हो जाएगा और प्लस ग्यारह दूनी बाईस, ये क्या हो जाएगा नौ बाई और प्लस नौ दूनी अठारह हो जाएगा। बोलिए यहाँ तक में तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, है ना। अब आगे देखते हैं, देखिए क्या है, ग्यारह एक्स ये प्लस में नौ बाई है, इधर आएगा तो माइनस नौ बाई, अठारह ये प्लस बाईस है, इधर जाएगा तो माइनस बाईस, यानी क्या आ गया, ये दो बाई बचेगा, घटाएंगे तो सॉरी सॉरी घटेगा नहीं है ना, एक एक्स है और एक बाई है, ठीक है, तो ग्यारह एक्स माइनस नौ बाई बराबर क्या बच गया अब, माइनस चार, इसको क्या बोलेंगे, समीकरण दो, ठीक है। अब क्या लिखते हैं, इसीलिए पुनः प्रश्न से, या क्या लिख सकते हैं, द्वितीय शर्तानुसार, ठीक है। तो पुनः प्रश्न से है ना, अब फिर से भिन्न को लिख दीजिए, यानी भिन्न क्या है, एक्स बटा में बाई। अबरी क्या बोल रहा है, देखिए यदि अंश और हर दोनों में तीन जोड़ दिया जाए तो यानी अबरी अंश में भी तीन जोड़िए, हर में भी तीन जोड़िए, तो देखिए क्या हो जाता है, तो वह पाँच बटा छः हो जाता है, तो यानी बराबर क्या आ जाता है, पाँच बटा छः। अब इस स्थिति में जानवे करते हैं क्या होगा, है ना, क्रॉस गुना होगा, यानी छः से गुना होगा किस में, एक्स प्लस थ्री में, बराबर पाँच से गुना होगा बाई प्लस थ्री में, है ना। अब यहाँ के बाद यहाँ आते हैं, देखिए छः से गुना होगा तो क्या हो जाएगा, छः एक्स और प्लस क्या हो जाएगा, छः तिया अठारह बराबर पाँच वाई और प्लस पाँच तिया पंद्रह। अब देखिए छः एक्स ये प्लस में पाँच वाई है, इधर आएगा तो माइनस में, पंद्रह रहने दीजिए, ये प्लस में इधर जाएगा तो माइनस में, तो यानी छः एक्स माइनस पाँच वाई बराबर क्या हो गया, माइनस तीन, इसको समीकरण दो, ठीक है। अब इसको हम लोग सॉल्व करेंगे तो एक्स और वाई का वैल्यू आएगा, तो इसको सॉल्व करेंगे कौन सा विधि से, प्रतिस्थापन। तो कैसे सॉल्व करते हैं, सबसे पहले क्या लिखेंगे, समीकरण एक से। समीकरण एक क्या है, ग्यारह एक्स माइनस नौ बाई बराबर में माइनस चार। ध्यान दीजिए, तो ग्यारह एक्स बराबर माइनस चार और ये माइनस में है, इधर आएगा तो प्लस में नौ बाई हो जाएगा। अब देखिए एक्स बराबर क्या हो जाएगा, माइनस चार प्लस नौ बाई, ये गुना में है ग्यारह, इधर आएगा तो भागा में, इसको समीकरण क्या बोलेंगे, तीन। अब इसी समीकरण तीन का मान इसमें ना रखते हैं, तो क्या देख लिखेंगे, समीकरण दो में समीकरण तीन का मान प्रतिस्थापित करने पर, ठीक है। तो समीकरण तीन का मान है ना। अब देखिए तो समीकरण दो क्या है, पहले उसको लिख दीजिए, छः एक्स माइनस पाँच वाई बराबर में माइनस तीन है। जहाँ पर एक्स है वहाँ पर अब इतना यूज करेंगे, तो यानी छः और यहाँ पर एक्स है तो यहाँ पर गुने कर देते हैं क्योंकि बहुत सारा है, है ना। तो देखिए चार प्लस नौ बाई, इसीलिए छोटी कोष्ठ दे के गुना करेंगे, ग्यारह और माइनस क्या है पाँच वाई बराबर माइनस तीन। देखिए क्रॉस तो कटने वाला है नहीं, नहीं कटेगा तो सामने सामने गुना करिए, यानी क्या हो जाएगा माइनस चौबीस हो जाएगा और प्लस नौ छक चौवन वाई हो जाएगा और बटा में ग्यारह और माइनस पाँच वाई बराबर क्या हो जाएगा माइनस तीन। इसके नीचे कुछ नहीं तो वन, एलसीएम कितना आएगा ग्यारह आएगा। देखिए ये तो सेम ही रह जाएगा, यानी माइनस चौबीस और प्लस चौवन बाई। ये देखिए अब यहाँ पर जो है ये माइनस रहेगा, देखो ग्यारह आएगा भाग करेंगे तो ग्यारह पचे पचपन और बराबर माइनस तीन, ठीक है। अब देखो ये घटाएंगे अगर तो माइनस बाई आएगा, क्योंकि देखो प्लस में चौवन बाई है और माइनस में पचपन बाई, तो माइनस वाला बड़ा है तो माइनस में आएगा और पचपन में से चौवन जाएगा तो एक बचेगा, तो यानी माइनस एक बाई लिखो या बाई लिखो, है ना। और ये माइनस चौबीस बराबर माइनस तीन आई गुने भागा में है तो इधर आएगा तो गुना में, ठीक है। तो माइनस बाई बराबर ग्यारह तीन तैंतीस माइनस तैंतीस और ये माइनस में था इधर आ गया तो प्लस में चौबीस, ठीक है। अब यहाँ आ जाते हैं, अब देखिए क्या होगा, माइनस बाई बराबर ये देखिए कितना बचेगा, ये बच जाएगा माइनस नौ, माइनस नौ ही बचेगा, है ना। इतना में से आप इतना घटाइए, ठीक है, तो माइनस नौ, तो माइनस माइनस क्या हो गया, खत्म हो गया। बाई का मान क्या आ गया, नौ आ गया। अब इस बाई का मान है ना समीकरण एक या दो या तीन किसी में भी रख देंगे, तो लिखेंगे क्या, समीकरण एक में बाई का मान रखने पर, तो समीकरण एक क्या है लिखिए पहले, ग्यारह एक्स माइनस नौ बाई बराबर में माइनस चार, तो ग्यारह एक्स तो ऐसे ही रहेगा, इसको तो कुछ करेंगे माइनस नौ और गुने बाई के जगह पर क्या लिखेंगे अब नौ और माइनस चार, तो ये हो गया ग्यारह एक्स, ये हो जाएगा माइनस इक्यासी और बराबर माइनस चार, एक्स बराबर क्या हो जाएगा माइनस चार और ये इधर माइनस में इक्यासी इधर आएगा तो प्लस में और ग्यारह एक्स रहेगा, ग्यारह एक्स बराबर क्या हो जाएगा माइनस सतहत्तर आएगा, सॉरी माइनस बोल रहे हैं प्लस आएगा, प्लस में सतहत्तर आएगा, ठीक है। अब देखिए अब यहाँ के बाद यहाँ आ जाते हैं, तो अब जो है एक्स बराबर सतहत्तर, अब बट्टा में क्या हो जाएगा ग्यारह, तो ग्यारह सते सतहत्तर, यानी एक्स का मान क्या आ गया सात, तो एक्स का सात और बाई का नौ है ना। तो हमें क्या ज्ञात करना था, तो लिख देंगे अब इसीलिए भिन्न बराबर, तो भिन्न बराबर अंश बटा हर होता है। अंश का मान कितना आ गया? सात, और हर का मान आ गया नौ। यही हो गया आपका आंसर, ठीक है। इसको कॉपी नहीं करना है, ठीक है। यहाँ जाइएगा, फिर ये बनाइएगा, फिर ये, फिर ये, और तब ये आपको बनाना है, ठीक है। चलिए, तो ये था प्रश्न नंबर फाइव। अब इस एक और प्रश्न बचा हुआ है, प्रश्न नंबर सिक्स, उसको भी देखते हैं। चलिए अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स। तो देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या है, बोल रहा है पाँच वर्ष बाद जैकब की आयु उसके पुत्र की आयु से तीन गुनी हो जाएगी। पाँच वर्ष पूर्व जैकब की आयु उसके पुत्र की आयु का सात गुनी थी, उनकी वर्तमान आयु क्या होगी, ठीक है। उनकी वर्तमान आयु ज्ञात करने बोल रहा है, ठीक है। देखिए इधर, तो जो चीज़ हमें ज्ञात करना है उस चीज़ को पहले मान लेते हैं, ठीक है। तो हम लोग सबसे पहले किसका मानेंगे, जैकब का, है ना। तो लिखेंगे माना कि जैकब की वर्तमान आयु बराबर क्या मान लेंगे, एक्स वर्ष, आयु है तो वर्ष में मान लेते हैं। और जैकब के पुत्र, जैकब के पुत्र का वर्तमान आयु, दोनों का पहले वर्तमान आयु, जो चीज़ हमें ज्ञात करना है उसको मान लेना है, याद रखना है, ठीक है, बराबर बाई वर्ष। अब देखिए प्रथम शर्त में क्या है, ठीक है। तो हम लोग लिख सकते हैं प्रथम शर्त अनुसार, है ना, या फिर देखिए पहली शर्त में क्या हो रहा है कि पाँच वर्ष बाद, तो पाँच वर्ष बाद बोल रहा है, तो पहले लिख देते हैं पाँच वर्ष बाद, पाँच वर्ष बाद। देखिए पाँच वर्ष बाद, तो पाँच वर्ष बाद तो दोनों का आयु बढ़ेगा, बढ़ेगा कि नहीं। जैसे मान लेते हैं हमारा भी वर्तमान आयु दस वर्ष है, तो पाँच वर्ष बाद क्या हो जाएगा, पंद्रह वर्ष हो जाएगा, होगा कि नहीं होगा, ठीक है। तो बाद बोलेगा तो बढ़ेगा और पहले जाएंगे तो कमेगा। जैसे बोलेगा कि दो वर्ष पहले मेरा कितना आयु था, तो अभी दस है, तो दो वर्ष पहले आठ होंगे, तो यानी दो घटाना होगा। तो यहाँ पर बाद बोला तो बाद यानी वर्तमान अभी एक्स है, तो एक्स में पाँच ऐड हो जाएगा, तब तो पाँच वर्ष बाद उतनी आयु आएगा। समझ में आ गया। तो यानी क्या लिखेंगे, है ना, जैकब का, जैकब की आयु। अब वर्तमान नहीं लिखाएगा, याद रखना, क्योंकि पाँच वर्ष बाद जब बाद जाएंगे तो उसको वर्तमान बोलेंगे, है ना। अभी जो चल रहा है उसको वर्तमान बोलेंगे। तो यानी अब यहाँ पर वर्तमान आयु नहीं लिखेंगे, यहाँ शुरू में वर्तमान आयु लिखे क्योंकि हमें वर्तमान आयु ही ज्ञात करना था, ठीक है। तो पाँच वर्ष बाद जो है, अब जैकब की आयु क्या हो जाएगा, तो देखिए एक्स पहले अभी वर्तमान है तो पाँच वर्ष बाद चले जाएं, यानी पाँच पाँच और जुड़ जाएगा, तो एक्स प्लस पाँच वर्ष हो जाएगा। दूसरा देखो, जैकब के पुत्र, जैकब के पुत्र का आयु, इसमें भी पाँच वर्ष ऐड हो जाएगा, तो वर्तमान उसका बाई है तो पाँच वर्ष बाद यानी बाई प्लस पाँच हो जाएगा, ठीक है। अब लिखेंगे इसीलिए प्रश्न से, देखो पहली कंडीशन में क्या है, है ना, कि तीन गुनी हो जाओगे। तो अभी हम बताएं जब भी ऐसा कुछ आए, है ना, तो पहले दोनों को एक साइड में लिख दीजिए, है ना, एक साइड में इसको लिखा और एक साइड में उसको लिखिए। तो एक साइड में लिखते हैं जैकब का, यानी एक्स प्लस फाइव, और बीच में क्या देना है आपको, बराबर, क्योंकि अब दोनों को हम क्या करेंगे, बराबर, गुनी हो जाए या बढ़ जाए घट जाए, तो इस स्थिति में दोनों को बराबर करने के लिए, ठीक है, बस बराबर करेगा आपको एक समीकरण बन जाएगा, ठीक है। जब समीकरण बनेगा तो उसको सॉल्व करेगा, आ जाएगा आंसर, बस इतना ही तो होता है इसमें। देखिए तो क्या बोल रहा है, तीन गुनी आयु का हो जाऊंगी, है ना, तो कौन तीन गुनी, पाँच वर्ष बाद जैकब की आयु उसके पुत्र के आयु से तीन गुनी हो जाऊंगी, है ना, हो जाएगी, समझ में आएगी। तो यानी तीन गुनी कौन हो जाएगी, तो तीन गुनी जैकब हो जाएगी। कौन हो जाएगी, जैकब। तो यानी प्रश्न में क्या कर रहा है कि पाँच वर्ष बाद तो ये तीन गुनी हो जाएगी, लेकिन हम लोग हम क्या कर रहे हैं, ये दोनों को बराबर कर रहे हैं। तो ये दोनों को बराबर करने के लिए तो प्रश्न में तीन गुनी है ये दिया हुआ, तो यानी इसे भी हमें तीन गुना करना होगा, क्योंकि तीन गुनी है तो, तो यानी इसको हमें कितना से गुना करना होगा, तीन से। ये तो छिपा हुआ है क्वेश्चन में, तो यानी किसको गुना करेंगे तीन से, तो बाई प्लस पाँच को, है ना। अब यहाँ से मिटा देते हैं, बस अब इसको सॉल्व करिए, समीकरण एक आ जाएगा। तो एक्स प्लस पाँच हो गया, इधर इधर क्या हो गया, गुना का नियम यह है कि इससे इसमें होगा, इसी से इसमें, तो ये हो जाएगा थ्री बाई, और क्या हो जाएगा प्लस में पाँच तिया पंद्रह। अब ध्यान दीजिए एक्स ये प्लस में इधर आएगा तो माइनस थ्री बाई बराबर पंद्रह, ये प्लस में है और इधर आएगा तो माइनस में, तो एक्स माइनस थ्री बाई बराबर दस बचेगा, बचेगा दस। इसको समीकरण क्या कहेंगे, एक कहेंगे, ठीक है। अब ध्यान दीजिए, है ना, अब दूसरा बार में क्या कह रहा है, अबरी में देखिए, अबरी में बोल रहा पाँच वर्ष पूर्व, पूर्व का मतलब होता है पहले, तो यानी पाँच वर्ष पूर्व बोल रहा, तो हम लोग क्या करेंगे, लिखेंगे पहले अब पाँच वर्ष पूर्व, पाँच वर्ष पूर्व। अब जरा ध्यान दीजिए पाँच वर्ष पूर्व, तो अब पहले जैकब का निकाल लेते हैं, जैकब की आयु बताइए, पाँच वर्ष पूर्व है तो तो कम जाएगा, यानी पाँच वर्ष पहले चले जाएंगे तो वर्तमान आयु से कम जाएगा ना, तो वर्तमान आयु एक्स वर्ष है, है ना, तो पाँच वर्ष कम यानी माइनस पाँच हो जाएगा, और वर्ष। अब जैकब के पुत्र का आयु बराबर क्या हो जाएगा, बाई, वर्तमान में बाई है और पाँच वर्ष पहले थे, यानी पाँच उसमें से घटा दीजिए तो बाई वर्ष हो जाए, बाई माइनस पाँच वर्ष हो जाएगा। अब क्या लिखेंगे, इसीलिए पुनः प्रश्न से, पुनः प्रश्न से अब देखिए क्या हो रहा है, बोला पाँच वर्ष पूर्व, है ना, तो पाँच वर्ष जब पूर्व आते हैं, ठीक है, तो क्या बोला, पूर्व जैकब की आयु उसके पुत्र की आयु की सात गुनी हो जाएगी, सात गुनी थी, समझ पहले सात गुनी थी, है ना। तो देखिए सात गुनी, अब पहले हम लोग क्या करेंगे, है ना, पहले एक तरफ इसको लिखेंगे और एक तरफ इसको लिखेंगे और बीच में क्या चीज़ का चिन्ह देंगे, बराबर का। इसको ऐसे ही बनाने के लिए बताए हैं, बताए हैं ना, तो यानी बीच में बराबर दीजिए और इधर लिखिए बाई माइनस फाइव, ये दोनों को लिख दिए। अब क्या बोल रहा है कि सात गुनी आयु की थी, है ना, तो कौन था सात गुनी आयु की, है ना, जैकब। तो यानी सात गुनी आयु की ये तो है, ये है सात गुनी, ये क्वेश्चन ऐसा कह रहा है, समझ में आई। तो हम इन दोनों को बराबर करना चाह रहे हैं, तो ये सात गुनी है, तो इसे भी क्या करना होगा, सात गुनी, यानी इसे सात से गुना करनी है ना। ये तो प्रश्न में आपका छिपा हुआ है। तो सात से कौन किस में गुना करेंगे, बाई माइनस फाइव में, तो बाई माइनस फाइव में गुना करिए। अब ये दोनों बराबर है, ठीक है। अब देखिए जब बराबर है तो अब इसको सॉल्व करिए, तो क्या हो जाएगा, एक्स माइनस पाँच और बराबर इधर गुना करिए तो ये हो जाएगा सात बाई, और कितना हो जाएगा माइनस सात पचे पैंतीस, एक्स ये माइनस प्लस में सात बाई है, इधर आएगा तो माइनस सात बाई, अब ये हो गया माइनस पैंतीस, ये माइनस पाँच है, इधर जाएगा तो प्लस पाँच, तो एक्स माइनस सात बाई बराबर क्या हो जाएगा माइनस तीस। ये समीकरण हो गया दो। अब इन दोनों समीकरण को हमें सॉल्व करना होगा, ठीक है, तो प्रतिस्थापन से ही सॉल्व करना है, तो क्या लिखेंगे, समीकरण एक से, समीकरण एक जरा क्या है लिखिएगा, तो है एक्स माइनस थ्री बाई बराबर में दस, तो एक्स बराबर बताइए तो क्या हो जाएगा, दस प्लस थ्री बाई, इधर माइनस में इधर जाएगा तो प्लस में, इसको समीकरण क्या मान लेंगे तीन। अब यही तीन का मान किसमें प्रतिस्थापित कर देंगे, दो में, तो लिखिए समीकरण दो में समीकरण तीन का मान प्रतिस्थापित करने पर करिए प्रतिस्थापित, है ना। देखिए समीकरण दो क्या है, समीकरण दो है एक्स माइनस सात बाई बराबर माइनस तीस, तो एक्स के जगह पर अब हम लोग क्या लिख सकते हैं, दस प्लस तीन बाई और माइनस सात बाई बराबर माइनस तीस। ध्यान दीजिए, तो ये है ना एक प्लस में एक माइनस में घटेगा लेकिन माइनस में आएगा क्योंकि माइनस वाला बड़ा है, तो सात में से तीन गया चार, तो माइनस चार बाई और बराबर माइनस तीस, ये प्लस में है इधर आएगा तो माइनस में, अब बाई बराबर माइनस चालीस हो जाएगा और ये इधर भागा गुना में है, इधर आएगा तो भागा में, माइनस माइनस खत्म हो गया, चार दहा चालीस, तो बाई का मान क्या निकल करके आ गया दस। अब इस बाई का मान है ना कोई भी समीकरण में रख देंगे, तो मान लेते हैं समीकरण वन में रखते हैं, लिखेंगे समीकरण वन में बाई का मान रखने पर समीकरण वन क्या है, एक्स माइनस थ्री वाई बराबर दस, एक्स माइनस थ्री वाई बराबर दस। तो देखिए एक्स तो कोई चेंज नहीं होगा तो ऐसे ही ऐसे ही रहेगा। थ्री गुने बाई की जगह पर चेंज करेंगे, क्या लिखेंगे दस, क्योंकि बाई का मान दस आया है, तो क्या हो जाएगा एक्स माइनस थ्री बाई तीस हो जाएगा बराबर दस। अब एक्स बराबर दस, ये इधर माइनस में इधर आएगा तो प्लस में, ठीक है, तो एक्स का मान क्या आ गया चालीस, ठीक है, और एक्स चालीस आया, ऐसे भी एक्स का मान बड़ा ही आएगा, इसमें याद रखिए, क्योंकि एक्स क्या है, एक्स किसकी आयु को माने हैं, है ना, ये जो है उसके ही जो भी जैकब है तो यहाँ पर साइड है ना, जो शब्द से निकल के आ रहा लग रहा लगता है कि माँ है, ठीक है, क्योंकि थी है ना, तो यहाँ पर साइड माँ है, तो माँ का हमेशा आयु बड़ा होगा, ठीक है, और पुत्र का छोटा होगा, तो बाई का मान हमेशा कम ही आएगा, याद रखिएगा इसको, ठीक है। बाई का मान अगर ज़्यादा आ रहा है और एक्स का कम आ रहा है तो वहीं पर समझ जाइए कि आपका आंसर गलत है, है ना। देखिए यहाँ पर तो एक्स का मान ज़्यादा आया है और बाई का मान कम आया है, तो ऐसा लग रहा है कि ये सही है और सही है ही, ठीक है। अब देखिए अब क्या लिखिएगा लास्ट में, अब लिख देंगे जैकब का, जैकब की वर्तमान आयु बराबर एक्स का मान क्या आया चालीस, तो चालीस वर्ष, ठीक है। अब जैकब के पुत्र का वर्तमान आयु बराबर बाई का मान आया दस, तो दस वर्ष, ठीक है, हो गया। तो इस तरह से आपका जो एक्सरसाइज है 3.3 है ना, ये समाप्त हो गया। अब हम लोग अगले बार पढ़ेंगे 3.4।